Hi everyone welcome to my channel कैसे हो आप सब? This is Shrishti
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि आप कैसे Waterproof Makeup कर सकते हो, वो भी एकदम Aasan tarike se।
मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊँगी, उसके लिए आप एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखना। तो सबसे पहले आपको फेस को क्लीन करना है, मेरा मतलब है आपको फेस वॉश करना है। आप कोई भी अपना फेवरेट या आपको जो भी सूट होता है वो वाला फेस वॉश यूज़ कर सकते हो। तो मैंने अच्छे से मेरे फेस को वॉश कर लिया है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको आइस लेनी है और कोई भी आप क्लॉथ, कोई भी कपड़ा या फिर क्लॉथ ले लो जो क्लीन हो, कॉटन का हो, और उस पर आप आइस डालो और उसको ऐसी रैप करके अपने फेस पर रब करना है।
डायरेक्टली आइस को अपने फेस पर रब नहीं करना है। अगर आप डायरेक्टली आइस को रब करोगे तो आपके फेस पर रेडनेस हो जाएगी। तो हमेशा आपको कोई भी क्लोथ में आइस लेना है, फिर ही डैप डैप करते हुए अप्लाई करना है। इससे क्या होगा, आपका जो मेकअप है ना वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्ट करता है और जितनी भी स्वेलिंग होगी आपके फेस पर वो भी कम हो जाएगी। तो ये स्टेप आप ज़रूर करना। अभी Summers भी आ चुके हैं तो बहुत ज़्यादा फ्रेश लगेगा।
ये स्टेप करने के बाद नेक्स्ट हम moisturizer अप्लाई करेंगे। तो मैं ponds का moisturizer यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी अपना फेवरेट या फिर जो भी आपको सूट करता है वो वाला moisturizer यूज़ कर सकते हो। moisturizer से नरिशमेंट मिलती है अपने फेस पर और बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड फील होती है स्किन। इसके बाद हम लगाएंगे प्राइमर। तो मैं सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, ये इनसाइट का है। प्राइमर लगाने से मेकअप लॉन्ग लास्ट करता है और ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर इसलिए मेरे पोर्स को भी फिल कर देगा और मेरी स्किन को स्मूथ आउट करेगा। स्किन को प्रेप करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका मेकअप अच्छा लगता है। नेक्स्ट मैं ये कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ। ये इनसाइट का कलर करेक्टर है, इसमें से ऑरेंज करेक्टर को मैंने लिया है और फिंगर्स की हेल्प से अपने डार्क स्पॉट्स पे, पिगमेंटेशन पे, डार्क सर्कल्स पे अच्छे से ब्लेंड करते हुए अप्लाई किया है। अगर आपके फेस पर मेरे जैसे ये सब प्रॉब्लम है तो आपको कलर करेक्शन करना ज़रूरी है, नहीं तो फाउंडेशन लगाने के बाद आपका जो फेस है बहुत ज़्यादा ग्रे लगने लगेगा।
नेक्स्ट आपको क्या करना है, लूज पाउडर का ब्रश में लेना है, एकदम थोड़ा सा लेना है, पूरा डस्ट ऑफ कर लेना है और वो जितना आपके ब्रश पर बचा है बस उतना थोड़ा सा ही पूरे फेस पर अच्छे से फैला देना है।
अगर आप Waterproof Makeup कर रहे हो तो ये हैक को ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट हम फाउंडेशन अप्लाई करेंगे तो मैं मेबलिन का फाउंडेशन लिया है और उसे मैंने बैक ऑफ़ हैंड पे लूँगी और अच्छे से रब करने के बाद डॉट डॉट करते हुए अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। इसमें मेरा शेड है टू ट्वेंटी इसकी कवरेज मीडियम टू फुल है, आप इसे बिल्ड भी कर सकते हो और इसे मैंने ब्लेंड किया है ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। आप चाहो तो ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। मैंने कफ्स एंड लैशेस का ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किया है। नेक्स्ट मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी हाईलाइटेड एरियाज पे। ये है Swiss beauty का कंसीलर और इसमें मेरा शेड है ज़ीरो थ्री। बहुत अच्छा कंसीलर है, फुल कवरेज देता है और इसे मैंने हाईएस्ट पॉइंट्स पर लगाया और थोड़ा चिन के नीचे भी मैंने कट लगाया है ताकि थोड़ा चिजल लुक दिखे और इसे मैं ब्लेंड करूँगी वही ब्यूटी ब्लेंडर के साथ। बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है ये कंसीलर। आज ना हम फेस को बेक करेंगे। फेस को बेक करने से क्या होता है, पूरा जो मेकअप होता है ना वो लॉक हो जाता है, मेकअप निकलता नहीं है अगर स्वेट वगैरह आया तो। और ऊपर से ये Waterproof Makeup है तो ये मेकअप को बहुत अच्छे से लॉन्ग लास्ट करने में हेल्प करता है। जब तक मेरा फेस बेक हो रहा है तब तक लिए मैं अपने आईब्रोज को फिल कर लूँगी। मैं ओवरलाइन नहीं करती हूँ गाइस, सिर्फ अपने गैप्स को फिल करती हूँ और फिर इसके बाद हम पूरा लूज़ पाउडर को हटाएंगे। तो मैंने यहाँ पे टेन टू ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए लूज़ पाउडर को सेट करने के लिए छोड़ दिया था। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप थोड़ा और टाइम तक भी रख सकते हो। अच्छे से पाउडर को डस्ट ऑफ करने के बाद इस मोमेंट पे हम फेस को सेट करेंगे। तो मैं Mars का सेटिंग स्प्रे यूज़ किया है। अभी हम eyemakeup पर आ जाते हैं। तो ये लाइट ब्राउन शेड को लेके मैं अपने ट्रांजिशन पे लगाऊंगी, अपने इनवर्ड और आउटवर्ड डायरेक्शन पे अच्छे से ब्लेंड करूंगी। याद रखना है ब्लेंडिंग अच्छे से करनी है। और फिर Mars के पैलेट में से ये डार्क ब्लू शेड को लेकर अपने आउटर we पे प्लेस करूंगी और अच्छे से ब्लेंड करूंगी। देख रहे हो मैं कैसी ब्लेंड कर रही हूँ, सेम आपको वैसी ही ब्लेंड करना है टाइम लेते हुए, नहीं तो डार्क कलर्स ब्लेंड होने में टाइम लेते हैं। फिर मैंने एक लाइट कलर का शेड लिया है और उसे मैंने अपने हाफ ऑफ द आईलिड्स पर अच्छे से प्लेस किया है। अभी हम मस्कारा अप्लाई करेंगे। तो मैं ये पर्पल का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये Waterproof mascara है और बहुत अच्छा है, लेंदिंग दे देता है। नेक्स्ट हम फेस की कॉन्टोरिंग करेंगे। तो मैं ये शुगर का पैलेट ले रही हूँ, उसमें से ब्लश, कॉन्टोर और हाइलाइटर आज हम अप्लाई करेंगे। तो चीक बोन के नीचे, जॉ लाइन पे, फोरहेड पे अच्छे से कॉन्टोरिंग की है। फिर मैं यहाँ पे ब्लश लगा रही हूँ, वही वाला अपवर्ड डायरेक्शन में। ब्लश लगाने से ना फेस पर एकदम से जान सी आ जाती है और एक नेचुरल फ्लश दिखता है। नोज़ पर भी लगाऊंगी और चिन पे भी। फिर से हम फेस को सेट करेंगे। ये Mars का सेटिंग स्प्रे है। फिर इसके बाद हम हाइलाइटर अप्लाई करेंगे। तो वही मैं शुगर का हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ अपने हाईएस्ट पॉइंट्स पर, क्योंकि बहुत अच्छा हाइलाइटर है ये और बिल्कुल भी चंकी नहीं है।
नेक्स्ट हम लिपस्टिक अप्लाई करेंगे। मैंने एन वाई बे की लिपस्टिक लगाई है in the shade hugs and mugs. So that is it for today's video guys. कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, bye.